Hello everyone, welcome to zaika mazedaar. Malai chicken gravy तो बहुत बार खाई होगी आपने, लेकिन कभी मलाई एग ग्रेवी खाई है? बहुत मज़े की बनती है, बहुत आसान रेसिपी है और बहुत कम Ingredients के साथ ये तैयार हो जाती है और इतनी मज़े की लगती है कि आप मलाई चिकन ग्रेवी खाना भूल देंगे और ये खाना शुरू कर देंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं मज़ेदार सी रेसिपी, लेकिन उससे पहले चैनल को Like और subscribe ज़रूर कर दीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर हिट कर दीजिएगा ताकि आपको मेरी आने वाली सभी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ मैंने ले रखी है दो मीडियम प्याज, इसको रफली चॉप कर लिया है और तीन हरी मिर्च। इसका हमें एक बारीक पेस्ट बनाना है। पेस्ट बना के इसको साइड में रख लेते हैं। और तब तक जो है मैंने ये पैन रख दिया है गैस पे मीडियम फ्लेम पे और इसमें मैं डाल दूँगी one third cup of oil और साथ में डालूँगी वन टेबल स्पून के करीब बटर। इससे ग्रेवी जो है बहुत अच्छी फ्लेवरफुल बनेगी। तो जब बटर मेल्ट हो जाएगा तो इसके अंदर जो हमने प्याज और हरी मिर्च का पेस्ट तैयार किया था वो इसमें डाल देंगे। ये मैंने प्याज और हरी मिर्च का पेस्ट बना लिया है, ये भी मैं इसमें डाल दूँगी। और इसको हमें फ्राई करना है। प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, बस प्याज की कच्ची स्मेल ख़त्म हो जाए, ये अच्छे से भुन जाए। तो मीडियम फ्लेम पे इसका पानी खुशक होने तक हम इसको भूनेंगे। और जब तक एक तरफ प्याज भुन रही है, मैं दूसरे बर्नर पे रख दूँगी अंडे बॉईल करने के लिए। यहाँ मैंने चार अंडे लिए हैं, आप अपने हिसाब से ले लीजिए, आपको जितनी चाहिए अपनी फैमिली के हिसाब से। तो वो अंडे तो बॉईल हो रहे हैं और साथ में यहाँ पे प्याज भी अच्छे से इसका पानी रिड्यूस हो रहा है। इसको हम ऐसे ही भूनेंगे मीडियम फ्लेम पे। जब पानी थोड़ा सा इसका खुशक हो जाएगा तो इसके अंदर मैं डाल दूँगी हाफ़ टेबल स्पून के करीब लहसुन अदरक का पेस्ट और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको भी भून लेंगे जब तक सारा पानी इसका खुशक नहीं हो जाता और प्याज और लहसुन अदरक की स्मेल ख़त्म नहीं हो जाती। ये पाँच चार से पाँच मिनट बाद ये इस कंडीशन में पहुंच जाएगा, पानी काफ़ी हद तक इसका रिड्यूस हो जाएगा। अब इसके अंदर हम डाल देंगे थोड़े से मसाले। बहुत कम मसाले यूज़ होते हैं इस रेसिपी में, मगर ये बनती बहुत मज़े की है। तो इसमें डाल देंगे हाफ़ टी स्पून के करीब ज़ीरा पाउडर, साथ में इसमें मैं डाल रही हूँ हाफ़ टी स्पून काली मिर्च पाउडर, काली Black pepper powder और हा वन फोर टी स्पून इसमें जाएगा गरम मसाला। और बस इसको भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको भूनेंगे जब तक इसका ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता। और इसको चार से पाँच मिनट लगेंगे मीडियम टू लो फ्लेम पे भूनने के लिए। और ये चार से पाँच मिनट बाद ये अच्छे से भुन गया है, ऑयल भी सेपरेट होना शुरू हो गया है। बस ये ऑलमोस्ट रेडी होने वाला है। अब इसके अंदर मैं डाल दूँगी तकरीबन एक कप रूम टेम्परेचर दूध। गैस ऑफ कर देंगे इस पॉइंट पे और फिर हम ये रूम टेम्परेचर दूध डालेंगे, ठंडा नहीं डालेंगे वरना दूध फटने लगेगा। इसको मिला देंगे और जब ये अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे उसके बाद हम इसकी फ्लेम दोबारा से मैंने ऑन की है। ये जब अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो इसमें हम अपने टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देंगे। मैं यहाँ पे आधा टीस्पून नमक डाल रही हूँ, आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम बढ़ती कर लीजिए। और जब ग्रेवी ऑलमोस्ट रेडी होने वाली होगी तो इसको चख भी लेंगे दोबारा से और कम होगा तो इसमें फिर से डाल देंगे। तो ये अच्छे हा अच्छे से हम इसको मिला लेंगे हल्की हाथ से और इसको हम कवर करके पाँच से छः मिनट के लिए कुक करेंगे।
और ये पाँच से छः मिनट बाद ग्रेवी अच्छे से कुक हो रही है और ऑयल भी सेपरेट हो चुका है। तो ये ग्रेवी हमारी ऑलमोस्ट रेडी है। थोड़ा सा फ्लेवर और खुशबू के लिए अब इसके अंदर हम डाल देंगे हाफ़ टी स्पून के करीब कसूरी मेथी। ये ऑप्शनल है, मगर इससे खुशबू बहुत अच्छी आ जाती है तो इसको ऐसे हाथों में बीच में क्रश करके डालेंगे। बहुत अच्छा सा फ्लेवर इसमें आ जाएगा, इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इसके बाद अब मैं इसमें डाल दूँगी हरा धनिया। थोड़ा सा मैं ज़्यादा डालती हूँ इसमें क्योंकि बहुत मज़े का लगेगा साथ में। तो यहाँ मैंने थ्री टेबल स्पून के करीब जो है हरा धनिया बारीक काट के ये मैंने इसमें डाल दिया है। इसको भी अब हम मिला, डालने के बाद अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये ग्रेवी हमारी रेडी हो चुकी है। अंडर टेन मिनट्स ये ग्रेवी हमारी तैयार हो गई है। तो बहुत झटपट बन जाती है ये रेसिपी और बहुत मज़े की लगती है। इतने कम Ingredients में और झटपट बनने वाली ये बहुत मज़ेदार रेसिपी है। तो जो अंडे हार्ड बॉयल करे थे उसको आधा काट लिया है और इसको हम पहले पलट के नीचे की तरफ रख देंगे इसको, इसका जर्दी नीचे की तरफ। और इसको हम सारे अंडों को रख के इसको हम कवर करके दो से तीन मिनट के लिए इसको कुक करेंगे ताकि अच्छा सा फ्लेवर जो है अंडों में आ जाए और मसाले की खुशबू भी और बढ़ जाए अंडों में। तो इसको मैंने कवर कर दिया है और दो से तीन मिनट बाद इसको वापस से पलट देंगे और इसको सारे अंडों को एक एक करके पलटने के बाद इसको हम फिर से ढक के कवर करके कुक करेंगे वापस से दो से तीन मिनट। और ऑयल भी तब तक बहुत अच्छे से सेपरेट हो जाएगा और वह हमारी ग्रेवी बिल्कुल रेडी हो जाएगी। तो इसको कवर कर देते हैं और दो से तीन मिनट बाद इसको डिश आउट करते हैं। तो ये देखें कितनी आसान सी और मज़ेदार सी हमारी जो है आ, मलाई एग ग्रेवी बनके तैयार है। बहुत मज़े की लगती है अंडे पराठे और रोटी के साथ या फिर नान के साथ खाइए, बहुत मज़े की लगती है। तो रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आपने ये बनाई तो ये आपको कैसी लगी। तो ऐसी और मज़ेदार और आसान सी रेसिपीज़ अगर आपको देखनी है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर हिट कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली सभी नई नई वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले पहुँचे। टिल then बनाते रहिए zaika mazedaar.